नमस्कार, Ambala Breakingnews में आपका स्वागत है। आज की कोरोना अपडेट सामने आ चुकी है और आज कितने मामले और किन किन इलाकों से ये मामले सामने आए हैं, इसके बारे में जानकारी लेने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सुनील हरी। सर, आज कितने मामले और किन किन इलाकों से ये मामले सामने आए हैं?
देखिए मैम, आज जो कोरोना के थ्री सेवेंटी नाइन नए केसेस सामने आए हैं और 218 जो केस हैं वो ठीक होकर अपने घर पे गए हैं। तो और 10 जो आज मौतें जो हैं हमारे यहाँ पे रिपोर्ट गई हैं ज़िले भर में। और अगर मैं बात करूँ कि किन किन इलाकों से ये मामले आए हैं तो ज़िले भर में सभी जो ब्लॉक में ये मामले सामने आए हैं, जिसमें से अम्बाला सिटी में 170, अम्बाला कैंट इलाके से 84, चौड़मस्तपुर से 79, नारायणगढ़ से 8 और शहजादपुर से 16, बराड़ा से 15, मुलाना से 7 जो मामले आज के 379 केसेस जो हैं वो सामने आए हैं।
अब तक कितने अ, लोगों की कोरोना की वजह से मौत हो चुकी है सर?
देखिए, अब तक जो अगर हम 10 केस आज के जोड़ लें तो 270 लोग जो हैं अम्बाला जिला के अंदर कोरोना जो से संक्रमित होकर जो है उनकी मृत्यु हो चुकी है।
सर, क्या कारण है आए दिन नौ या दस लोगों की कोरोना की वजह से मौत हो रही है? पहले इतना आंकड़ा नहीं था, लेकिन अब ये आंकड़ा बढ़ा है, क्या कारण लगता है आपको?
देखिए मैम, इसमें अगर ऐसा नहीं कि आंकड़ा पहले पिछली वे में भी हमने देखा था कि अगर हम जो सितंबर और अक्टूबर 2020 की बात करें तो ये आंकड़ा एकदम से बढ़ा था। आपने अगर आप लोगों के माध्यम से जब पता लगे आज जो केसेस हैं पूरे देश भर के अंदर वो करीब 4 लाख हैं, तो आप ये लगा लीजिए कि करीब जो केस चार, चार गुना बढ़े हैं तो उसी प्रपोर्शन में मौत का आंकड़ा भी बढ़ता है। पर ये हमारे लिए चिंता की बात है और हमारे सभी डॉक्टर्स 24 घंटा लगे हुए हैं और मतलब हम यही दुआ है हमारी कि धीरे-धीरे जो है अभी लॉकडाउन भी जैसे लगा है, सरकार ने भी सख्ती की है, तो धीरे-धीरे जो है ये जो सेकंड वेव है जो कंट्रोल में आ जाएगी।
सर, लॉकडाउन लग गया लेकिन लोगों की लापरवाही अभी भी देखने को मिल रही है। लॉकडाउन बेशक लग गया, पूर्ण रूप से लॉकडाउन लगा है, लेकिन लोगों की सड़कों पर आवाजाही है पूर्ण रूप से। तो ऐसे में जो लोग कोरोना को हल्के में ले रहे हैं, लापरवाह हो रहे हैं, उनको आप क्या अपील करना चाहेंगे?
देखिए, मैं आप लोगों के माध्यम से यही कहना चाहूँगा कि कोरोना से जो बचने का जो तरीका है वो सुरक्षा ही अपनाना है, ठीक है। वो चाहे मास्क डालना है, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है, और जो लॉकडाउन लगाया गया है वो इसलिए लगाया गया है जो न्यू केसेस ना आएँ। तो हम आप लोगों के माध्यम से सभी लोगों से यही अपील करेंगे कि आप लोगों को तकलीफ़ हो रहा होगा, लेकिन ये सब आप लोगों के जीवन की सुरक्षा के लिए ही है, ठीक है। कि मृत्यु से अच्छा ये, मृत्यु से अच्छा और कोरोना से अच्छा ये है कि हम अपने आप को कुछ देर के लिए नियमों का पालन करके हम अपने, अपने परिवार और अपने देश के जो है सुरक्षा कर पाएँ।
जी जी, धन्यवाद आपका। तो ये थे डॉक्टर सुनील हरी, जिन्होंने हमें आज के कोविड के मामलों के बारे में अपडेट दी। हम आपसे ये अपील ज़रूर करना चाहेंगे, क्योंकि सरकार ने सख्ती बढ़ा दी है, लॉकडाउन लगा दिया है, लेकिन उसके बावजूद सड़कों पर लोगों की आवाजाही जारी है।
लोग कोरोना को हल्के में क्यों ले रहे हैं इसका तो हमें पता नहीं, लेकिन हम आपसे ये अपील ज़रूर करना चाहेंगे कि जिस तरह से आए दिन कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हैं और कोरोना से होने वाली मौतों का जो आंकड़ा है वो बढ़ता जा रहा है, वो कहीं ना कहीं खतरे की घंटी है, क्योंकि देश में कोरोना की दूसरी लहर पहली लहर से भी ज़्यादा खतरनाक साबित हो रही है। ऐसे में आप कोरोना से बचकर रहें, सुरक्षित रहें और कोरोना से बचाव की सभी हिदायतों का पालन करें, एक जिम्मेदार नागरिक बनें और अपने समाज को भी सुरक्षित रखें। बहरहाल आप जुड़े रहिए हमारे साथ हमारे Facebook page Ambala breaking news पर और हमें यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब करें और अपने फ़ोन स्क्रीन पर डेली अपडेट्स पाने के लिए प्ले स्टोर से हमारी ऐप को डाउनलोड करना ना भूलें। और हाँ, मास्क ज़रूर लगाएँ, क्योंकि मास्क है तो ज़िंदगी है।